Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपको ग्राफ्टिंग के बारे में बताएंगे। ग्राफ्टिंग इसीलिए की जाती है जिससे आप सेम प्लांट पे डिफरेंट कलर के फ्लावर पा सकें। तो आज हम आपको Hibiscus plant पर ग्राफ्टिंग करना बताएंगे। सबसे पहले हम टहनी का चुनाव करेंगे, जिसके लिए हम ब्राउन टहनी लेंगे। ज़्यादा हरी टहनी आपको नहीं लेनी है क्योंकि वो नई होती है। आप हमेशा पुरानी यानी ब्राउन टहनी लें, उस पर ही ग्राफ्टिंग करें और एक्स्ट्रा लीव्स और एक्स्ट्रा ब्रांचेस को हटा दें टहनी पर से। और जिस टहनी की आपको ग्राफ्टिंग करनी है उस पर से भी आप पत्तियां हटा दीजिए। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि जो प्लांट की पावर एनर्जी होती है वो डायरेक्ट ग्राफ्टेड पोर्शन को मिल सकती है और जिससे हमारी ग्राफ्टिंग जल्दी सफल होती है। किसी भी कलर के Hibiscus पे किसी भी कलर की Hibiscus की ग्राफ्टिंग की जा सकती है। हम रेड Hibiscus पे चिली Hibiscus की ग्राफ्टिंग कर रहे हैं और इस तरह से हम बिल्कुल अपनी टहनी रेडी कर लेते हैं। और आप छोटी से छोटी कटिंग लीजिए क्योंकि वो जल्दी रिज़ल्ट देती है। लगभग छः से सात इंच बड़ी कटिंग आप ले सकते हैं। और इस पर 45 डिग्री एंगल के हम दो कट लगाएंगे, एक आगे की तरफ और एक पीछे की तरफ। तो बिल्कुल ये एक नुकीली जैसी हो गई है, जैसे शार्प हो गई है बिल्कुल। और जिस टहनी पर हम इसको ग्राफ्ट करेंगे उसमें हम सेंटर में कट लगाएंगे, कुछ इस तरह से बिल्कुल सेंटर में आप कट लगाइए और ज़्यादा गहरा कट नहीं लगाना है, जितने में ये अच्छे से फिक्स हो जाए उतना ही कट लगाना है। तो फर्स्ट कटिंग को हम सेकंड कटिंग में इसको फिक्स कर देते हैं। यही ग्राफ्टिंग कहलाती है। अब से जो टहनी निकलेंगी उसमें डिफरेंट कलर की फ्लावरिंग होगी, तो सेम प्लांट पे डिफरेंट कलर की फ्लावरिंग आपको मिल जाएगी। तो इसको अच्छे से अब हम बांध देंगे। आप थ्रेड का यूज़ कर सकते हैं, धागे का, या ग्राफ्टिंग टेप का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आप इसको बांध दीजिए। तो ज़्यादा टाइटली भी नहीं बांधें और ज़्यादा ढीला भी नहीं बांधें, आपको मीडियम ही बांधना है इसको, क्योंकि ज़्यादा अगर टाइट बांध देंगे तो भी आपकी ग्राफ्टिंग नहीं चलेगी और ज़्यादा ढीला बांध देंगे अगर आप तो भी ग्राफ्टिंग नहीं चलेगी। तो इसलिए आप कुछ इस तरह से बांधिए हल्के हाथों से। ये ज़रूरी नहीं है आप ग्राफ्टिंग टेप का ही यूज़ करें, तो ग्राफ्टिंग टेप की जगह आप थ्रेड का यूज़ कर सकते हैं, धागे का, या जो भी आपके पास हो। पॉलीथिन से भी आप इसको बांध सकते हैं, नॉर्मल पॉलीथिन से। तो हम इसको बिल्कुल सेव करने के लिए इसके ऊपर पॉलीथिन बांध देते हैं, जिससे ये बिल्कुल हिलेगी नहीं यहाँ से और हमें अच्छा रिजल्ट मिल पाएगा। ग्राफ्टिंग तीस दिन के अंदर तैयार हो जाती है बरसात के दिनों में, क्योंकि जो ग्राफ्टिंग होती है उसे भी ह्यूमिडिटी मिलती रहती है, मॉइस्चर भी मिलता रहता है और मौसम में ह्यूमिडिटी होने के कारण ये जल्दी सक्सेसफुल होती है Rainy Season में।
तो इस तरह से हम इसको बांध देते हैं। आप किसी भी सीज़न में ग्राफ्टिंग कर सकते हैं, लेकिन रेनी सीज़न में करना ज़्यादा अच्छा होता है। तो इस तरह से इसको बांध दीजिए, ये बिल्कुल सेफ हो गई है एकदम। तो ग्राफ्टिंग करने के दो मेथड हैं। ये फर्स्ट मेथड था, अब हम आपको दूसरा तरीका बताते हैं। उसके लिए भी हम ऐसे ही सेम ब्रांच चूज़ करेंगे। बस कट लगाने का तरीका अलग होता है, बाकी सेम होता है बिल्कुल। तो इस तरह से आप इसे भी सेम साइज़ का चूज़ कीजिए। तो ग्राफ्टिंग आप ज़रूर कीजिए, क्योंकि उससे आपको एक ही पौधे पर दो तरह के फूल मिल पाएंगे और ज़रूरी नहीं है दो ही तरह के, आप ज़्यादा से ज़्यादा कलर की ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। जितनी ब्रांचेज हों प्लांट पे उतने कलर की ग्राफ्टिंग आप कर सकते हैं। और ये फ्लावरिंग प्लांट पे ही नहीं की जाती है, फ्रूटिंग प्लांट पर भी की जाती है। जैसे कि जो सिट्रस होते हैं, जो नींबू की फैमिली होती है, चाहे वो नारंगी हो, चाहे वो ऑरेंज हो, चाहे वो मौसमी हो, कुछ भी हो, आप कोई से भी प्लांट की कटिंग कोई से भी प्लांट पे कर सकते हैं। मींस जैसे आप नींबू पर संतरे की ग्राफ्टिंग कर सकते हैं या फिर संतरे पर नारंगी की ग्राफ्टिंग कर सकते हैं। इस तरह से आप कर सकते हैं। और आपने फ्रूटिंग प्लांट देखे होंगे, ज़्यादातर वो ग्राफ्टेड ही आते हैं, क्योंकि वो छोटे पौधे पर तैयार किए जाते हैं और जल्दी से जल्दी हमें एक ऐसा पौधा मिल जाता है जिस पे हमें अच्छी फ्रूटिंग मिल जाती है। तो जो बाज़ार में पौधे आते हैं वो ग्राफ्टेड ही आते हैं, जिन पे छोटे पौधे पर ही बहुत अच्छी फ्रूटिंग हो रही होती है, और या फिर वो Air layring से तैयार किए जाते हैं। तो Air layring की वीडियो भी हमने डाली है अपने चैनल पर, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन प्रेस करना ना भूलिए, क्योंकि उसी से आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। जो साइड में बेल बटन होता है उसको ज़रूर प्रेस कीजिए। ऐसी ही अच्छी अच्छी जानकारी आपको आगे भी मिलती रहेंगी। तो इस तरह से भी हम अपनी कटिंग को तैयार कर लेते हैं। बस इसमें कट दूसरी तरह से लगाया जाता है। जैसे कि हमने उसमें 45 डिग्री एंगल पे कट लगाया था दोनों तरफ, इसमें हम बिल्कुल सेंटर में कट लगाएंगे। तो दोनों ही टहनियों में हम सेंटर में कट लगाएंगे इस तरह से, बिल्कुल सेंटर में कट लगाना है। और इसमें भी दूसरी टहनी में भी आप बिल्कुल सेंटर में कट लगाइए और दोनों को एक दूसरे में फिक्स कर दीजिए कुछ इस तरह से। तो जो भी आपको तरीका अच्छा लगता हो आप उसे ट्राई कीजिए। और बस इसको यहीं पे ही बांध देंगे हम। वही चाहे धागे से बांधिए चाहे ग्राफ्टिंग टेप से बांधिए, सब कुछ सेम है, बस कट लगाने का थोड़ा तरीका अलग है। आपको जो भी अच्छा लगे आप ट्राई कीजिए। इसका रिज़ल्ट हम आपको 30 दिन बाद दिखाएंगे, इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि जब भी हम वीडियो डालेंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप आसानी से हमारी ग्राफ्टिंग का रिज़ल्ट देख सकते हैं।
तो रिज़ल्ट हम इसमें दिखा भी सकते थे, लेकिन फिर लेट हो जाता, Rainy Season निकल जाता, तो इसीलिए आप फिर ट्राई नहीं कर पाते, इसलिए आप इसको देख के ट्राई कर सकते हैं। और रिज़ल्ट भी हम आपको जल्दी ही दिखाएंगे। और आपकी कोई क्वेरी है, कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और वीडियो कैसी लगी ये भी बताइए कमेंट बॉक्स में। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने Facebook पेज का और Instagram page का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से भी उसको देख सकते हैं, उस पर भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो इस तरह से हमारी ग्राफ्टिंग बिल्कुल तैयार है और इसको पॉलीथीन से हमने बिल्कुल सेफ कर दिया है। गार्डनिंग कोई बहुत बड़ी बात नहीं है और बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत भी नहीं है इसके लिए। आपके पास जो भी सामान होता है आप उसी से ही गार्डनिंग कर सकते हैं। तो कुछ लोगों ने गार्डनिंग को बहुत दुर्लभ बना दिया है, बहुत मुश्किल बना दिया है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको कुछ भी चीज़ नहीं चाहिए होती गार्डनिंग के लिए, बहुत आसान तरीका है। अब हम अपनी इन ग्राफ्टिंग जो हमने ग्राफ्टिंग की है इसको पॉलीथीन से कवर कर देते हैं, जिससे इसमें मॉइस्चर बना रहे। वैसे Rainy Season में ये करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वैसे भी हमारे वातावरण में मॉइस्चर नमी रहती ही है, तो फिर भी हम कर देते हैं। इस पर पॉलीथीन से कवर कर दिया है हमने, जिससे हमें पता रहेगा कि हमने यहाँ पे ग्राफ्टिंग की है और ये हिलेगी भी नहीं यहाँ से, तो बिल्कुल सेफ रहेगी। तो इस तरह से आप इसको पॉलीथीन से कवर भी कर सकते हैं और नहीं भी करें तो भी कोई बात नहीं। तो इसीलिए आप अपने यहाँ पे ज़रूर छोटा सा गार्डन बनाइए और पानी बचाइए और अपने आसपास सफाई रखिए। यही मैसेज देना चाहते हैं हम, और आप भी अपने आसपास इस मैसेज को फैलाइए। तो हमारी ग्राफ्टिंग बिल्कुल तैयार है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलिएगा। Thank you.